हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आपका स्वागत है। आज कह सकते हैं कि 4 जुलाई को UPSEE की कह सकते हैं कि जो फर्स्ट राउंड का सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट आने से पहले क्या आप तैयार हैं? रिजल्ट देखने के बाद क्या आपको ऐसे कुछ कह सकते हैं कि फैसले लेने पड़ेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, चाहे वो फ्रीज से को लेके हो, चाहे वो फ्लोट को लेके हो, या कह सकते हैं कि हम कैसे एडमिशन कराएं, कितना फ़ीस देना होगा, सारे चीज़ों के बारे में मैं इस वीडियो में बात करूंगा। और जिन दोस्तों को कॉलेज नहीं अलॉट होगा वो क्या करेंगे, और जिनका कह सकते हैं कि डॉक्यूमेंट को नॉट एलिजिबल बता रहा वो क्या करेंगे, इस वीडियो में मैं सभी के लिए बात करूंगा। तो सबसे पहले मैं ये बात करता हूं कि अगर जिसको भी सीट मिल जाएगा, समझिएगा सबसे पहले वो सीट मिल जाता है तो वो क्या करेगा, चाहे वो ओबीसी हो, चाहे वो एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे वो किसी भी कास्ट का, चाहे वो जनरल हो कह सकते हैं, उसको क्या करना होगा। मैं क्लियर करूंगा कि फ्रीज क्या होता है, फ्लोट क्या होता है, क्योंकि ये दो वर्ड जो ऐसे होते हैं फ्रीज और फ्लोट, ये दोनों सभी को परेशान करते हैं, चाहे आप पॉलिटेक्निक से रिलेट करते हो, चाहे आप कह सकते हैं कि बीटेक से, क्योंकि पॉलिटेक्निक का भी काउंसलिंग चल रहा है इस समय, वो भी बहुत ही कन्फ्यूज है इसमें फ्रीज और फ्लोट को लेके। लेकिन आप लोग कन्फ्यूजन का आपको कह सकते हैं, आप लोग कन्फ्यूज ना होइए, क्योंकि आप अब कह सकते हैं कि बड़े लेवल पर एक तरह से बहुत ही बड़ी डिग्री, ग्रेजुएशन लेवल की डिग्री प्राप्त करने जा रहे हैं, तो ऐसे में कन्फ्यूजन रहेगा तो आप आने वाले समय में दिक्कत हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देखिए दूसरा पॉइंट है कि अभ्यर्थियों द्वारा प्रथम चरण में प्रस्तुत विकल्प प्राथमिकताओं के आधार पर ऑनलाइन चलित विधि से सीट आवंटित हो जाएगी। सीट आवंटन का परिणाम निर्धारित तिथि पर वेबसाइट पर उपलब्ध प्रदर्शित किया जाएगा। वो आज ही समय है, आज आपका चार बजे कह सकते हैं कि तीन बजे तो टाइम दिया गया है, लेकिन आप समझ सकते हैं कि कोई भी काम सरकारी तीन कह सकते हैं कि समय से नहीं होता है, तो आप समझ सकते हैं कि तीन साढ़े तीन बजे के बाद ही आपके वेबसाइट पे शो करेगा, चाहे आप U P S double E dot N I C dot in पे या सरकारी रिजल्ट पे कहीं पे भी जाके चेक कर सकते हैं कि जैसे ही आएगा मैं आपको तुरंत इन्फॉर्म करूंगा कि आपके फर्स्ट कह सकते हैं कि राउंड की जो काउंसलिंग का सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आ चुका है। जैसे सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आएगा उसके बाद क्या करना होगा, आप देखिएगा कि हमको कौन सा कॉलेज मिला है, कौन सा ब्रांच मिला है, गवर्नमेंट मिला है कॉलेज की प्राइवेट मिला है। सबसे पहले ये देखिए कि मेरे पसंद का है या मेरे पसंद का नहीं है। तो उसके बाद क्या करेंगे, अगर आपको कॉलेज पसंद है, अगर आपको कॉलेज पसंद है, आपको ब्रांच पसंद है, आपको शहर पसंद है, तो आप क्या करिए, अगर आप ओबीसी और जनरल हैं, समझिएगा मैं उतना पढ़ूंगा नहीं, मैं आपको वही चीज़ को समझा देता हूँ। अगर आप ओबीसी और जनरल हैं तो आपको काउंसलिंग फ़ीस बीस हज़ार रुपया देना होगा। ये कैसे जमा होगा, ये ऑनलाइन मोड में जमा होगा, जैसे आपने एक हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन फ़ीस जमा किया था। और अगर जो दोस्त हमारे चाहे वो एससी हो चाहे एसटी हो, अगर वो होंगे तो चाहे वो बॉय हो चाहे गर्ल हो, उनको बारह हज़ार रुपये काउंसलिंग फ़ीस देना होगा। हाँ, ये ध्यान रखिएगा कि अगर आपको एडमिशन लेना होगा तभी जमा करिएगा, वरना इस पैसे को मत जमा करिए, क्योंकि अगर आप बाई चांस एडमिशन नहीं लेते हैं तो ये पैसा आपका वापस नहीं होगा। चाहे आप कह सकते हैं कि मैं कह सकते हैं, कहने मतलब क्या समझ रहे हैं, चाहे आप कुछ भी कर डालिए, जो कह सकते हैं काउंसलिंग फ़ीस होता है वो वापस नहीं होता है, एडमिशन फ़ीस जो होता है वो आपका वापस होता है। तो ये काउंसलिंग फ़ीस है। तो ये हो गया हमारा, ये किन के लिए है? ये सिर्फ फ्रीज के लिए है। अब देखिए मैं थोड़ी सी बात कर लेता हूँ फ्रीज क्या होता है और फ्लोट क्या होता है। देखिए यहाँ पे आप पढ़ेंगे तो कन्फ्यूजन हो जाएगा। मैं अगर बात करूँ कि फ्लोट क्या होता है, फ्लोट का मतलब ये होता है कि जो कॉलेज आपको मिला, जैसे मान लिया आपको लखनऊ मिल गया, लेकिन आप सोच रहे हैं यार लखनऊ तो मेरे लिए बहुत दूर हो जाता है, या कॉलेज अच्छा नहीं, या ब्रांच हमारा अच्छा नहीं है, तो मैं चाहता हूँ कि हमको कानपुर मिल जाए। तो क्या करेंगे, जो सीट आपको मिला है आप कह सकते हैं कि देखिए अगर मान लीजिए फ्लोट भी कब होता है, समझिएगा फ्लोट कब होता है। फ्लोट आपको अगर मान लीजिए ऊपर से आपने कह सकते हैं पाँचवें नंबर का कॉलेज मिला है, तो आप अगर फ्लोट कराते हैं तो ऊपर के जो चार कॉलेज बचे रहते हैं उसी में से मिलेगा, नीचे के कोई भी कॉलेज आपको नहीं मिलेगा। और जिन दोस्तों ने फ्लोट कराएंगे या जिनको कॉलेज अलॉट हो जाएगा वो नया रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकते हैं सेकंड राउंड में, वो कुछ भी नहीं कराएंगे, बस फर्स्ट राउंड में सिर्फ फ्लोट करा के वो इंतजार करेंगे सेकंड राउंड का रिजल्ट कब आता है। और जिन दोस्तों को सीट पसंद हो जाएगा वो फ्रीज कराएंगे, फ्रीज कराने के बाद वो जाके जहाँ पे भी उनको कॉलेज मिलेगा वहाँ पे वो जाके एडमिशन करा लेंगे। तो आपको कन्फ्यूजन ना हो फ्लोट क्या होता है और फ्री। फ्रीज का मतलब होता है कि आपको जो कॉलेज मिला है वही पसंद है, आप वहीं एडमिशन कराना चाहते हैं। और फ्लोट का मतलब कि जो कॉलेज आपको पसंद, जो आपको कॉलेज मिला है वह अभी पसंद नहीं है, मैं इससे अच्छा कॉलेज चाहता हूँ, इसलिए आप फ्लोट कराते हो, समझ सकते हैं। तो चाहे आप फ्रीज कराइए चाहे आप फ्लोट कराइए, काउंसलिंग फ़ीस जो है आपका बीस हज़ार और बारह हज़ार कैटेगरी के हिसाब से है वो आपको जमा करना ही करना होगा। ये नहीं कि हमको इस कॉल इस राउंड में नहीं हम अगले राउंड में जमा करेंगे, ऐसा नहीं हो सकता है। अब बात करते हैं कि जिन दोस्तों को कह सकते हैं कि क्यों कह सकते हैं कि मतलब कि कह सकते हैं कि कोई कॉलेज नहीं मिलता, जैसे एक तो हो गया फ्रीज और फ्लोट के लिए। अब जिन दोस्तों को कोई कॉलेज नहीं मिलेगा वो क्या करेंगे, चलिए उनके लिए मैं बात करता हूँ। वो सेकेंड राउंड में दोबारा कह सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन कराएंगे और दोबारा कॉलेज को भरेंगे। देखिए एक चीज़ मैं दोबारा यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ कि जिन दोस्तों ने को फ्लोट में कराएंगे वो दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकते हैं, और नहीं कॉलेज को जो उन्होंने दस कॉलेज चूज किया था उस वही दस रहेगा, वो दोबारा उसमें भर बारह तेरह चौदह पंद्रह नहीं कर सकते हैं। तो ये बात आप ध्यान रखें, नहीं तो यही चीज़ बाद में आप लोग कमेंट करेंगे सर मेरा दस था तो मैं क्या इसमें बीस कर सकता हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं। जिसको कोई कॉलेज नहीं मिलेगा, कोई कॉलेज अलॉट नहीं होता कहीं पे भी, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट, वो दोबारा रजिस्ट्रेशन करा के कह सकते हैं एक हज़ार रुपया दे के वो नया प्रेफरेंस भर सकते हैं, बीस कॉलेज पच्चीस कॉलेज जो भी उनको हिसाब से रैंक होगा वो भर सकते हैं। अब बात करते हैं कि सेकेंड राउंड में कौन से लोग होंगे जो काउंसलिंग कराएंगे, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, नहीं तो बाद में आप पछताते रह जाएंगे यार क्या हुआ, समझ सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे दिखाता हूँ कि कौन से लोग होंगे जो सेकंड राउंड में काउंसलिंग कराएंगे। ये बात आप बहुत क्लियर रखिएगा। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने पहले पंजीकरण नहीं कराया है वह अभ्यर्थी पंजीकरण शुल्क एक हज़ार रुपया जमा कर पंजीकरण। ऐसा हम समझ सकते हैं कि जिन दोस्तों ने, चाहे वो बॉय हों चाहे गर्ल हों, किसी भी कास्ट के हों, जिन्होंने फर्स्ट राउंड में कोई भी प्रक्रिया नहीं, न तो रजिस्ट्रेशन कराया न तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया, कुछ भी नहीं कराया, एक तरह से वो इंतजार ही कर रहे थे कि जैसे ही सेकंड राउंड शुरू होगा मैं सेकंड राउंड में सारे प्रक्रियाओं को कह सकते हैं कि पूरा करूँगा, वो सबसे पहले एक हज़ार रुपया जमा कर करा के वो रजिस्ट्रेशन कराएंगे, समझ सकते हैं। तो उनके लिए कोई दिक्कत नहीं होगा। दूसरा पॉइंट है कि ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने पंजीकरण कराया था लेकिन पंजीकरण शुल्क का भुगतान नहीं किया गया, उन अभ्यर्थियों को पंजीकरण शुल्क का भुगतान करना होगा। समझ सकते हैं जैसे फर्स्ट राउंड में किसी का मैसेज ही नहीं आया, ये इस तरह समझ सकते हैं कि इसका भुगतान नहीं हुआ होगा, आधे अधूरे रुका होगा, वो दोबारा वो एक हज़ार रुपये जमा करके दोबारा कह सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन कराएगा और सारे कॉलेज को भरेगा। तो ये हो गया दूसरा पॉइंट। तीसरा है कि ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने पंजीकरण फीस जमा किया तथा प्रथम राउंड में कोई विकल्प नहीं भरा, या इसका मतलब क्या होगा कि उनको कोई कॉलेज ही नहीं मिला, वो दोबारा कह सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन कराएंगे और दोबारा कॉलेज को चूज करेंगे। तो ये था हमारा कि सबसे पहले कि जिनको कोई कॉलेज नहीं मिलता है या नए दोस्त हैं जो सिर्फ इंतजार कर रहे थे कि हमको सेकंड राउंड में सारे प्रक्रिया में भाग लेना होगा, तो आप बात को एकदम ध्यान रखिएगा, नहीं तो बाद में यही चीज़ अभी कमेंट करना शुरू कर देंगे, सर मैंने इसको ये किया, बाद में ये किया, कह सकते हैं। और यह यहाँ पे भी दिया है कि कह सकते हैं कि जो फ्लोट करा लेंगे वो दोबारा सीट को कह सकते हैं कि जो प्रेफरेंस है उसको चेंज नहीं कर सकते हैं, उन्हीं को ऊपर से कॉलेज मिलता है, नीचे से कोई कॉलेज नहीं किसी को मिलेगा एक बार जो फ्लोट हो जाता है। चलिए और चीज़ मैं बात करता हूँ, कुछ और इंपॉर्टेंट ऐसे चीज़ हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट कह सकते हैं। चलिए और आपकी बार कह सकते हैं कि जो फर्स्ट राउंड में जो सीट भर जाएगा, सेकंड राउंड में जब आप काउंसलिंग कराएंगे तो वहाँ पे शो करेगा कि इस कॉलेज में सीट खाली है, इस कॉलेज में सीट खाली है। जहाँ पे खाली नहीं रहेगा वहाँ पे कोई सीट कह सकते हैं उस कॉलेज के बारे में कोई नोटिफिकेशन नहीं रहेगा, इसका मतलब कि वो कॉलेज ही नहीं शो करेगा और आप समझ सकते हैं कि उसके आधार पे कि इस कॉलेज में कोई भी सीट नहीं खाली है और भर चुका है। अभी मैं बात करूँ पॉलिटेक्निक, पॉलिटेक्निक फर्स्ट राउंड में ही अस्सी परसेंट सीटें भर चुकी है, तो आप लोग का भी आज रिजल्ट आएगा, उसके बाद पता चल पता चल जाएगा कि कितने परसेंट सीटें भर जाएंगी, भर गई हैं और कितने परसेंट सीटें रह गई हैं। तो चलिए थोड़ा सा मैं और बात करता हूं कि फ्रीज और फ्लोट आपको कब से कब कराना होगा और सेकंड राउंड की काउंसलिंग की डेट क्या है, सारी चीज़ों के मैं बारे में थोड़ा सा और बात करूंगा अच्छे तरह से, जिससे आपको डेट भी याद रहे। नहीं तो अभी कई लोगों का कहना सर आज ही रिजल्ट आएगा क्या, आज ही लग रहा है? अब बताइए कि आप लोगों को नहीं पता रहेगा तो किसको पता रहेगा। चलिए यहाँ पे मैं एक बार बात करता हूँ तो दोबारा देखिए आप समझ सकते हैं कि सबसे पहले आपने रजिस्ट्रेशन कराया था छब्बीस से लेकर दो तारीख तक, ये आपको पता होगा। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सत्ताईस से लेकर तीन तारीख आपने किया होगा। फिर उसके बाद ऑनलाइन चॉइस कह सकते हैं लॉकिंग भी आपने किया होगा। उसके बाद आज ही आपका कह सकते हैं कि फर्स्ट राउंड का जो आपने सीट अलॉटमेंट का जो रिजल्ट होगा वो आ जाएगा। टाइम भी देख लीजिए, कई दोस्तों ने टाइम पूछा है सर तीन बजे आएगा, चार बजे आएगा, पाँच बजे। मैं यहाँ पर आपको दिखा देना चाहता हूँ कि चार सात दो हज़ार उन्नीस यहाँ पर देखिए कितना लिखा, पंद्रह लिखा है ना, पंद्रह बजे। इसका मतलब कि शाम को तीन बजे के बाद, तीन बजे के पहले खोलते रहे, कुछ नहीं होने वाला है। तीन साढ़े तीन बजे मैक्सिमम मैं कह सकता हूँ कि साढ़े तीन बजे के बाद साइटें चलने लगेंगी। आप उसके बाद अपना कह सकते हैं कि रोल नंबर और जो आपका पासवर्ड है उसके आधार पे आप चेक कर सकते हैं कि आपको प्राइवेट कॉलेज मिला है कि गवर्नमेंट कॉलेज मिला है। इसके बाद जब आप चेक कर लेंगे उसके पास आपके पास दो ऑप्शन रहेगा, एक फ्रीज का रहेगा और एक फ्लोट का रहेगा। ये सब ऑनलाइन होगा। अगर आपको कॉलेज पसंद है और कह सकते हैं देखिए अगर दोनों कंडीशन में देखिए अगर कॉलेज आपको कह सकते हैं कि कॉलेज अलॉट हो चुका है तो आप चाहे फ्लोट करिए चाहे फ्रीज कराइए, आपको जो पैसा है काउंसलिंग फीस अगर आप ओबीसी और जनरल हैं बीस हज़ार रुपये, अगर आप एससी एसटी हैं तो आपको बारह हज़ार रुपये देना है। वो भी कब से कब के डेट में चार से देखिए कल आज ही से ये शुरू भी हो जाएगा, आज से ही आप फ्रीज और फ्लोट करा सकते हैं। चार सात से वही जो जैसे ही आप रिजल्ट देखेंगे उसके बाद फैसला लीजिए कि हमको करना है, इसी कॉलेज में करना है कि नेक्स्ट कॉलेज में करना है, दूसरे वाले राउंड में जो हमको जो कॉलेज मिलेगा उसमें करना है। उसके बाद आप लेके चार से लेके सात तारीख तक रात के बारह बजे तक आप कह सकते हैं कि फ्रीज और फ्लोट करके पैसा जमा कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे दिया भी है सारे चीज़ के बारे में, वही चीज़ दिया है कि बीस हज़ार और बारह हज़ार। इसके बाद जैसे ही आप ये जमा कर लेंगे उसके बाद पाँच तारीख से लेके यहाँ पे दिया है कि physical reporting of free seat candidate and PI. कहने का मतलब ये चीज़ होगी कि जिन दोस्तों को पसंद हो गया कि वो अब इसी कॉलेज में जो उनको मिला कॉलेज उसी में एडमिशन लेंगे, वो पाँच तारीख से लेके पाँच जुलाई से लेके उनतीस जुलाई के बीच में किसी भी दिन वो जाके जहाँ पे उनको कॉलेज मिला वहाँ पे जाके एडमिशन ले सकते हैं। हाँ, ये ज़रूरी है कि अगर आपको एडमिशन लेना होगा तो आपको अपने अपने अपना जाना ही होगा, ये नहीं कि अपने पापा को भेज दे, भैया को भेज दीजिए या सिस्टर को भेज, ऐसा नहीं है। आपको स्वयं वहाँ पर जाके एडमिशन कराना ही कराना होगा। इसके बाद ये हो गया सारी प्रक्रिया किसके लिए, ये फर्स्ट राउंड के लिए। अब आते हैं सेकेंड राउंड की जो काउंसलिंग के लिए डेट कब से कब है ये हम बात करेंगे। Registration and pay, payment of fee, वही चीज़ है, फ्री कह सकते हैं कि फ्रेश कैंडिडेट। इसके बाद आठ तारीख से आठ जुलाई से लेकर बारह जुलाई तक आपका कह सकते हैं सेकंड राउंड की काउंसलिंग चलेगी। उसके बाद आठ से लेकर तेरह तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर ऑनलाइन चॉइस लॉकिंग होगा आठ से लेकर चौदह तक। इसके बाद पंद्रह तारीख को आपका सीट अलॉटमेंट का सेकेंड राउंड की सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आएगा। और जो लोग कह सकते हैं, जो दोस्त फर्स्ट राउंड में कह सकते हैं कि फ्लोट कराए रहेंगे, वो दोबारा पंद्रह तारीख को अपना कह सकते हैं कि सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट देखेंगे कि उनको कहाँ पे कॉलेज मिला है। तो ये था हमारा कि फर्स्ट राउंड में आज जो रिजल्ट आएगा उसके बाद हमको क्या करना होगा। और जो दोस्तों ने फर्स्ट राउंड में कुछ भी नहीं कराया था वो सेकंड राउंड के इंतजार कर रहे थे, वो सेकंड राउंड कब से कब चालू होगा, कितने पैसे देने होंगे, सारे चीज़ों के बारे में हमने बात किया। इसी तरह से आप डेली KLD CLASSES में बने रहिए, KLD CLASSES में बने रहने आप सभी दोस्तों को KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।